Hi friends, welcome back to my channel. तो आज हम बनाने वाले हैं bengankabharta, वो भी village स्टाइल में। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले मेरी एक रिक्वेस्ट है, प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लो to reach ten K. Thank you and then start video. मैंने यहाँ पे कुछ बड़े वाले बैंगन लिए हैं, उसके ऊपर हमें अच्छे से कटला लगा देना है और एक चाकू से चीरा करके उसे हमें लकड़ी पे ऐसे आग में रख देना है, जैसे कि उसका bengankabharta का टेस्ट ही कुछ अलग लेवल पे आता है। तो आप इसे हो सके तो घर पे एक बार ज़रूर ट्राई करना। तो ये पाँच दस मिनट में अच्छे से उसका भरता हो जाएगा और वो बैंगन अच्छे से सीख भी जाएगी। उसके बाद हमें एक प्लेट में उसे निकाल लेना है और उसकी जो स्किन होती है उसे हमें ऐसे सेपरेट कर देना है। ध्यान रहे कि हाथ जल न जाए और उसमें कुछ ज़्यादा रह न जाए। अच्छे से हमें उसे निकाल लेना है और साफ़ कर देना है। मैंने तीन बड़े वाले बैंगन लिए थे जिसका लुक कुछ इस टाइप से लग रहा है। हमें आग में उसका भरता बनाने के बाद ट्रस्ट में उसका टेस्ट एकदम से वो जो हम बाहर ढाबे में खाते हैं ना उस टाइप से आते हैं। तो आप हो सके तो एक बार इसे घर पे ज़रूर ट्राई कर देना। Then हमें लेनी है कुछ वेजीज जो आपकी पसंद की हो। मैंने यहाँ पे कुछ हरी मिर्च, लाल मिर्च ली है, उसे हमें अच्छे से फाइनली चॉप कर देना है। आप चाहे तो लाल मिर्च को अवॉइड कर सकते हैं, लेकिन उसका टेस्ट काफ़ी अच्छे रहेगा, तो मेरे हिसाब से आप उसे ऐड कर सकते हो। तो मैंने यहाँ पे सभी चीज़ों को फाइनली चॉप कर लिया है, जैसे ऑनियन, टोमेटो। मैंने यहाँ पे कुछ स्प्रिंग ऑनियन ली थी, दो चार दो या चार, आप चाहे तो ज़्यादा भी ले सकते हैं। इसका टेस्ट काफ़ी अच्छा रहेगा और उसका लुक भी अच्छा लगेगा बैंगन के भरते में। तो फाइनली सभी चीज़ें अच्छे से चॉप हो गई है और बैंगन के भरते को भी हमें ऐसे अच्छे से मिक्स कर देना है। Then हम लगाएंगे उसका तड़का। तो मैंने यहाँ पे एक पैन लिया है, उसमें डाला है तीन चम्मच ऑयल, थोड़ा सा जीरा, उसके बाद थोड़ा सा लहसुन की कड़ियों को अच्छे से हमें पीस लेना है। Then सबसे पहले डालना है हमें ऑनियन को, जो स्प्रिंग ऑनियन है उसे हमें डालना है। दो चार मिनट के लिए अच्छे से उसे हम सोटे कर देना है। Then add करना है थोड़ा सा सोल्ट और जो भी हमने वेजीज एक्स्ट्रा कट की थी वो Then add करना है थोड़ा सा मसाला, सोल्ट और हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर, लाल मिर्च पाउडर।
लो फ्लेम पे हमें पाँच मिनट पे अच्छे से उसे कुक कर देना है।
सभी चीज़ों को लो फ्लेम पे में अच्छे से सेक लेना है। बाद में डालना है जो हमारा bengankabharta है वो। bengankabharta ऐड करने के बाद आप सिर्फ उसे दो चार मिनट के लिए सेकेंगे तो वो अच्छे से उसमें घुल जाएगा और उसका टेस्ट एकदम से जो बाज़ार में हम खाते हैं ना ढाबे स्टाइल, उस टाइप से आएगा। तो आप इसे एक बार ज़रूर घर पे ट्राई कर देना और वीडियो अच्छी लगी तो लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर कर देना। Okay, bye.